एक बार कुछ साइंटिस्ट्स ने एक बड़ा ही इंटरेस्टिंग एक्सपेरिमेंट किया। उन्होंने पाँच बंदरों को एक बड़े से केज में बंद कर दिया और बीचों बीच एक सीढ़ी लगा दी जिसके ऊपर केले लटक रहे थे। जैसा कि एक्सपेक्टेड था, जैसे ही एक बंदर की नज़र केलों पर पड़ी वो उन्हें खाने के लिए दौड़ा। पर जैसे ही उसने कुछ सीढ़ियाँ चढ़ी उस पर ठंडे पानी की तेज धार डाल दी गई और उसे उतरकर भागना पड़ा। पर एक्सपेरिमेंटर्स यही नहीं रुके। उन्होंने एक बंदर के किए गए की सजा बाकी बंदरों को भी दे डाली और सभी को ठंडे पानी से भिगो दिया। बेचारे बंदर हक्के बक्के एक कोने में दुबक कर बैठ गए, पर वे कब तक बैठे रहते। कुछ समय बाद एक दूसरे बंदर को केले खाने का मन किया और वो उछलता कूदता सीढ़ी की तरफ़ दौड़ा। अभी उसने चढ़ना शुरू ही किया था कि पानी की तेज धार से उसे नीचे गिरा दिया गया और इस बार भी इस बंदर के गुस्ताखी की सजा बाकी बंदरों को भी दी गई। एक बार फिर बेचारे बंदर सहमे हुए एक जगह बैठ गए। थोड़ी देर बाद जब तीसरा बंदर केलों के लिए लपका तो एक अजीब वाक्य हुआ। बाकी के बंदर उस पर टूट पड़े और उसे केले खाने से रोक दिया, ताकि एक बार फिर उन्हें ठंडे पानी की सजा ना भुगतनी पड़े। अब एक्सपेरिमेंटर्स ने एक और इंटरेस्टिंग चीज की। अंदर बंद बंदरों में से एक को बाहर निकाल दिया और एक नया बंदर अंदर डाल दिया। नया बंदर वहाँ के रूल्स क्या जाने, वो तुरंत ही केलों की तरफ़ लपका, पर बाकी बंदरों ने झट से उसकी पिटाई कर दी। उसे समझ नहीं आया कि आखिर क्यों ये बंदर खुद भी केले नहीं खा रहे और उसे भी नहीं खाने दे रहे। खैर उसे भी समझ आ गया कि केले सिर्फ़ देखने के लिए है, खाने के लिए नहीं। इसके बाद एक्सपेरिमेंटर्स ने एक और पुराने बंदर को निकाला और नया अंदर कर दिया। इस बार भी वही हुआ, नया बंदर केलों की तरफ़ लपका पर बाकी के बंदरों ने उसकी धुनाई कर दी और मजेदार बात यह है कि पिछली बार आया नया बंदर भी धुनाई करने में शामिल था, जबकि उसके ऊपर एक बार भी ठंडा पानी नहीं डाला गया था। एक्सपेरिमेंट के अंत में सभी पुराने बंदर बाहर जा चुके थे और नए बंदर अंदर थे जिनके ऊपर एक बार भी ठंडा पानी नहीं डाला गया था, पर उनका बिहेवियर भी पुराने बंदरों की तरह ही था। वे भी किसी नए बंदर को केलों को नहीं छूने देते। फ्रेंड्स, हमारी सोसाइटी में भी ये बिहेवियर देखा जा सकता है। जब भी कोई नया काम शुरू करने की कोशिश करता है, चाहे वो पढ़ाई, खेल, एंटरटेनमेंट, बिजनेस, राजनीति, समाज सेवा या किसी और फील्ड से रिलेटेड हो, उसके आसपास के लोग उसे ऐसा करने से रोकते हैं। उसे फेलियर का डर दिखाया जाता है। और इंटरेस्टिंग बात यह है कि उसे रोकने वाले मैक्सिमम लोग वो होते हैं जिन्होंने खुद उस फील्ड में कभी हाथ भी नहीं आजमाया होता। इसलिए यदि आप भी कुछ नया करने की सोच रहे हैं और आपको भी समाज या आसपास के लोगों का ऑपोजिशन फेस करना पड़ रहा है तो थोड़ा संभल कर रहिए। अपने लॉजिक और गट्स की सुनिए, खुद पर और अपने लक्ष्य पर विश्वास कायम रखिए और बढ़ते रहिए। कुछ बंदरों की जिद के आगे आप भी बंदर मत बन जाए।